हलो इस वीडियो में हम ट्रांस्फर्मर का डिस्केशन करेंगे जो कि फिर्स्ट इयर के सारे ब्रांचेज के लिए इंजिनियरिंग इस्टूडेंग बीटेक के सारे ब्रांच के लिए बहुत ही यूसफुल चेप्टर है कोई भी ब्रांच हो एलेक्टिकल हो मेकेनिकल हो सीविल हो इरिस्पेक्टिव ऑफ ब्रांच इस डिस्केशन करेंगे डियल्ट र्रांसवर्मर क्या होता है रियल्ट र्सफर्मर क्या है इसके practical applications क्या हैं ये सारे discussion करेंगे उसके बाद transformer को कैसे test किया जाता है फिर उसको कैसे install किया जाता है site पे ये भी discuss करेंगे उसके बाद voltage regulation और efficiency discussion करेंगे auto transformer का भी चर्चा करेंगे three phase transformer का भी करेंगे चर्चा ये सारे transformer से related work है transformer electrical engineering का बहुत ही useful equipment मेंट है जिसको हम जिनरेशन जहां पर एलेक्टिकल पावर जिनरेट हो किया जाता है वहां पर भी यूज करते हैं ट्रांसफर्मर को उस जगह उसको पावर ट्रांसफर्मर करते हैं फिर जो है कि वहां पर वोल्टेज को स्टेप अप वोल्टेज बढ़ा करके फिर जो है ट् voltage को इंडस्ट्री को अलग supply दिया जाता है वहां से voltage को reduce किया जाता है तो रिडीوس करते करते finally जो हम लोग कजूमर है domestic कंजूमर हैं वहां तख इस voltage को supply करके दिया जाता है जहां की voltage adults किया जाता है और voltage 230 volt हो सकता है हो सकता है 420 वोल्टेज भी लेते हैं 424 30 वोल्टेज की ज़रूवत परती हैं जो small industries वगरा है जैसे कि आप प्रिक्टिकल में भी जो ट्रांसफर्मर यूज करते हैं वहाँ 222 30 और 430 के भी ट्रांसफर्मर होते हैं बेसिक लेक्टिकल लैब में जिसे हम यूज करते हैं तो ट्रांसफर्मर है क्या कि यह ट्रांसफर्मर एक डिवाइस है डिवाइस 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 डि भी कोई change नहीं होता है जब transformer जो है एक side से दूसरे side तक जब हमारा voltage को transfer करता है या current को transfer करता है तो उस condition में हमारा जो है कि कहीं भी frequency का कोई change नहीं होता है यह constant frequency पे यह बहुत important part है transformer के लिए कि without changing frequency, frequency will not be changed if you transfer the current or voltage from one side to another side, primary side और secondary side तो इसमें जो है आपका कहीं भी frequency का change नहीं होता है लेकिन यह frequency जब आप induction motor जब हम discuss करेंगे उसमें देखेंगे कि frequency जो है stator और rotor side में दोनों में अलग होती है frequency और frequency change हो सकती है लेकिन यहां frequency change नहीं होती है if voltage is increased अगर हम voltage बढ़ा देते हैं तो current क्या हो जाता है? degrees कर जाएगा अगर voltage हमारा increase होगा तो current क्या कर जाएगा? degrees कर जाएगा at the same side it is called a step of transformer जिस side में voltage जादा होगा उसी side में current क्या कर जाएगा? degrees कर जाएगा और ऐसे transformer को हम क्या कहते है? a step of transformer कहते है अगर voltage if voltage is reduced then naturally current will increase at the same output side it is called a step down transformer a step down and a step up is decided based on the voltage of the transformer यानि अगर voltage जादा है तो उसको step up कहेंगे और voltage अगर कम है तो उसको step down कहेंगे अब इसमें transformer में यहाँ जो general transformer की हम बात करते हैं इसमें दो side होता है primary side and secondary side तो primary side का मतलब यह होता है कि जीधर हम connection यानि source electrical energy देते हैं वो side हमारा primary होता है जीधर से हम output लेते हैं वो side हमारा secondary होता है यह interchangeable भी है जिस side से अपने primary लगा जिस side से source दे दिया supply दे दिया वो आपका primary हो जाएगा और जिस side से output ले लिया वो secondary हो जाएगा तो मैंने देखा कि यह transformer जो है यह दो तरह के basically function करता है या तो voltage को भटाता है या बढ़ाता है अगर voltage बढ़ रहा है तो अवसी समय current जो है वो कम हो रहा होगा और अगर voltage कम है तो same time current जो है ज्यादा होगा तो transformer in its simplest form a transformer has two winding transformer को दो winding होते हैं that are coupled through magnetic core magnetic core is mandatory without magnetic core we cannot transfer energy from one side to another side so यह magnetic core जो है transformer का क्या करता है कि transformer जैसे हम primary side में AC supply देते हैं तो वो changing flux current flow कर रहा है changing तो changing flux produce होगा 5V to Li के relation से तो इसमें जो है जो changing flux है यह flux primary में link करता है और जो transformer का जो होता है जिस पर winding को लपेटा जाता है तो उस कोर से हो करके यह क्या करता है कि यह flux यह आपका जो है जैसे यह अगर हमने यह बना दिया transformer का कोर तो इस कोर से यह है कि यह कोर है material यह magnetic material का बना हुआ कोर है इसके प्राइमरी साइड में यह windings है और यह winding जो है आपके secondary side के winding है तो यह क्या होता है यह core के magnetic core के अंदर से यह flow करता है यह core से यह जाएगा यह magnetic core है यह primary side को और secondary side को क्या करेगा यह flux link करता है इसी लिए इस flux को mutual flux कहते है क्योंकि यह flux दोनों में primary में and secondary में link करता है इसलिए इसको mutual flux करता है इसी flux के link होने से Faraday's law से Faraday's law of electromagnetic induction से इसमें भी induced voltage produce होगा d5 by dt, minus d5 by dt और इसमें भी flux के वज़े से voltage produce होगा d5 by dt तो यह induced voltage secondary and primary दोनों में होता है due to the flux जो यह flux दोनों winding में जाता है कुछ ऐसा भी flux होता है जो इसके air में चला जाता है यह इस तरह से तो यह जो flux air में गया इस flux को जो air में चला जाता है इस flux को leakage flux कहते है leakage, this is called leakage flux यह दोनों flux जो air में चले गए leakage and यह flux जो है दोनों में जो जा रहा है जो winding में जा रहा है उस flux को linkage कहते हैं और वो flux जो air में चला गया इसको leakage flux कहते हैं अब यह जो winding है, windings are wound on ferromagnetic core, ferromagnetic core पे यह winding जो है यह wound होते हैं बंधा रहता है, insulation is also the part of transformer to insulate winding and core अब यह जो winding है, यह एक दूसरे से touch हो रहा है, तो इसको जो है insulation किया रहाता है ताकि mechanical तो touch हो, लेकिन electrically यह winding touch नहों हो classification of transformer, transformer के तीन classification है, पहला classification है based on operation यानि कि operation के basis पे दो तरह के होगा, step up होगा या step down होगा step up means, यह यहां जो है कि output voltage जो होगा, यह V output जो होगा, यह ज्यादा होगा V output more होगा, और जब output voltage ज्यादा हो जाएगा, तो output current जो होगा, वो क्या हो जाएगा current जो है कम हो जाएगा, output current जो है, इसमें decrease कर जाएगा output voltage increase करेगा तो output current क्या है? decrease कर जाएगा इसका वाईसे वर्षा जो है step down transformer में step down में output voltage क्या हो जाएगा? decrease कर जाएगा और output current क्या हो जाएगा? increase कर जाएगा यह इसलिए होता है क्योंकि इन दोनों का product V and V multiplied by I इसका product क्या होना चाहिए? यह constant होना चाहिए V, I का product तभी constant होगा अगर voltage बढ़ रहा है तो current घटना पड़ेगा अगर voltage घट रहा है तो current को बढ़ना पड़ेगा तभी इन दोनों का product जाएगा constant होता है दूसरा है based on construction construction के basis ते transformer भी दो तरह का होता है एक है shell type, एक है core type यह हम आगे देखेंगे कि shell type में winding कैसे रखा जाता है और core type में कैसे रखा जाता है उसके बाद है based on number of winding number of winding कितने होंगे transformer में single winding transformer भी होता है जिसको आप कहते हैं auto transformer, यह transformer इसमें दो winding नहीं होती है, एक ही winding होती है जैसे इस तरीके से इसमें एक ही winding होगी जिस पे हम क्या करते हैं कि primary as well as कुछ part इसमें से ले लेते हैं for secondary के लिए ये हमारा आ जाता है V2 means secondary और यहां से ये हमारा V1 जो है ये इसके कुछ parts जो है हमारे ये primary voltage के तरह use करते हैं यहां से हाथ तो इसमें दो winding नहीं होती है single winding है इसलिए इसको auto transformer के नाम से जाना जाता है दूसरा है two winding transformer जिसको हम detail में पढ़ेंगे two winding transformer means primary winding and secondary winding three winding transformer भी होता है एक अलग extra winding है जिसको हम लोग tertiary winding भी कहते है other classification भी है transformer का जैसे power transformer used at the power station and grid station यह जो power transformer है यह हमारा grid station और इसमें use होता है grid station यह power transformer जो है वो हमारा use होता है कहां पे use होगा power station पे जहां पे electrical energy generate होता है वहां पे power transformer use करते हैं और यह power transformer क्या है कि 100% load पे यह हमेशा काम करता है क्योंकि power जहां पे electrical energy जेनरेट करते हैं, वहाँ पर यह transformer हमेशा loaded रहता है, तो इसकी designing ऐसा करते हैं, कि यह 100% load पे maximum efficiency दे, 100% load, क्योंकि यह transformer 24 hour loaded रहता है, और इसको कहां, grid में, जहां पर बहुत सारे energy sector, जो है, बहुत सारे stations, energy generating station, अपने energy को grid को देते हैं, फिर वहाँ से जो है, यह energy हमारा distribute होता ह दूसरा तरह का transformer है, जिसे distribution transformer कहते हैं, जिसको use करते हैं street पे, जैसे आप लोग अपने घरों के पास देखते होंगे, जो transformer है, यह सारे distribution transformer है, एक और transformer है, जिसको isolation transformer, block transmission of DC component in a signal from one circuit to, isolation के तोर पे भी use कर सकते हैं transformer को, क्योंकि transformer, सिरिफ आपका AC के लिए work करता है, DC के लिए work दही करता है, जब DC देंगे, तो D5 by DT क्या हो जाएगा, flux constant है, तो D5 by DT 0 हो जाएगा, जिसके वज़ा से यह transformer जो है output voltage नहीं देगा, तो अगर इसमे कोई DC component है, तो यह block कर लिया जाएगा, और AC component क्या कर देगा, यह pass कर देगा, तो इसलिए इस transformer को हम लोग isolation transformer कहते हैं, potential transformer use to measure, potential transformer भी हम use करते हैं, जिसको voltage measure करने के लिए, और current transformer भी use करते हैं, जिससे हम क्या करते हैं, कि current measure करते हैं, तो इससे current transformer use करते हैं, isolation transformer को, और हम लोग safeguard sensitive, electronic against damage by using, isolation transformer भी safeguard के तरह use करते हैं, provide line isolation, noise filtering, surge suppression, surge suppression क्या होता है, कभी कभी voltage बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो उसको भी stop करता है, electronic industrial में, offices and network environment में इसको use करते हैं, तो transformer जो है, बहुत जगए use होता है, electronic circuit में use होता है, control circuit में use होता है, communication में use होता है, transmission में use होता है, electrical energy distribution में use होता है, तो ये बहुत ही useful जो है equipment हमारा है